Hello learners, welcome to channel. तो जैसा कि आपको पता है कि AKTU के रिजल्ट चेक करने के लिए, यानी कि आप किसी भी कोर्स में हैं, चाहे ऑड सेमेस्टर का हो चाहे इवन सेमेस्टर को, आपको रिजल्ट चेक करना है अपना, तो आपको AKTU one view page पर आना होता है। तो AKTU one view page पर आकर आपको जो है अभी तक अपना रोल नंबर फिल करके आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते थे, लेकिन अब जो है यहाँ पर बदलाव कर दिया गया है, चेंज कर दिया गया है। अब आपको अपने रोल नंबर के साथ साथ आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यानी जन्म की तारीख भी फिल करनी होगी, उसके बाद ही जो है आपका रिजल्ट ओपन होगा। तो इससे ये हुआ है कि अब कोई और किसी और का रिजल्ट नहीं देख सकता है जब तक कि आपके पास उसकी डिटेल ना हो। यानी आपका अपना जो है अपना रोल नंबर है, आपका अपना डेट ऑफ बर्थ है, आप फिल करिए, आप अपना रिजल्ट देख सकते हैं। आप दूसरे का नहीं देख पाएंगे जब तक कि उसका रोल नंबर और उसका डेट ऑफ बर्थ आपके पास ना हो। तो वैसे होता क्या है कि यूनिवर्सिटी में रोल नंबर का एक पैटर्न होता है जिसके जरिए रोल नंबर बनता है, तो उस रोल नंबर के अकॉर्डिंग जो है आप बाकी भी दूसरे स्टूडेंट का भी रोल नंबर फ्रेम करके आप उसका रिजल्ट चेक कर सकते थे अभी तक। लेकिन अब आपको रोल नंबर के साथ साथ डेट ऑफ बर्थ की भी रिक्वायरमेंट होगी, उसके बाद ही आप रिजल्ट चेक कर पाएंगे। तो आप यहाँ पे किसी का भी रोल नंबर फिल कर सकते हैं। सपोज कि हमने ये रोल नंबर फिल कर लिया है, अब आप आगे बढ़े पे क्लिक करेंगे। आगे बढ़े पे क्लिक करते ही आपके पास जो है दूसरा पेज ओपन होगा, जहां पर आपसे डेट ऑफ बर्थ जो है वो मांगी जाएगी स्टूडेंट की। तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पे जन्म तारीख यहाँ से मांगी जा रही है, यानी कि अब यहाँ पे आपको पहले date of fill, date of birth जो है फिल करना होगा, यहाँ पर सेलेक्ट करके उसके बाद ही फिर जो है आप I am not robot पे क्लिक करके अपना रिजल्ट ओपन कर पाएंगे। तो अब जो है आपको यानी स्टूडेंट्स को AKTU पे अगर one view पे अपना रिजल्ट चेक करना है तो आपको रोल नंबर के साथ साथ आपको अपना डेट ऑफ बर्थ भी फिल करना होगा। यानी कि अब जो है जिस स्टूडेंट का रिजल्ट है वही चेक कर पाएगा, दूसरा कोई आपका रिजल्ट जो है चेक नहीं कर सकता है जब तक कि आपकी डेट ऑफ बर्थ और रोल नंबर दोनों ही उसके पास ना हो। Wish you all the best, keep watching.